हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक और वीडियो में। आज के इस वीडियो में अपन लोग कंप्लीट करने वाले स्पोर्ट्स से रिलेटेड सभी चीज़ें, जितनी भी चीज़ें हैं स्पोर्ट्स से रिलेटेड, आइदर कौन कौन से टूर्नामेंट हैं, कौन से अवार्ड हैं, लेटेस्ट में कौन कौन सी न्यूज़ है, सभी चीज़ें कवर करेंगे इस वीडियो में, क्योंकि स्पोर्ट्स से एक से दो क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, तो इसको ज़रूर कवर करके जाना। और अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लो, जिससे आपको कंटेंट कंटिन्यूसली मिलता रहे। और कमेंट करके नीचे ज़रूर बताया करोगे कैसा लग रहा है कंटेंट। और दूसरा, अगर आपके अभी तक नॉन टेक्निकल नॉन टेक्निकल की अगर तैयारी नहीं हुई है तो सबसे पहले जाके तो आप कंप्यूटर की क्लासेस देख लो। कंप्यूटर के नीचे प्लेलिस्ट में दिया हुआ है, जिसमें आपको सिलेबस में आपके टॉपिक वाइज पूरा अच्छे से कवर किया गया है। बहुत सारे लड़कों को हेल्पफुल हो रहा है, तो नीचे जाके कंप्यूटर में कंप्यूटर की प्लेलिस्ट में जाके देख लो, कंप्यूटर का सिलेबस कंप्लीट कर लो। हिस्ट्री का आपको नीचे सिलेबस मिल जाएगा, पॉलिटी के नोट्स मिल जाएंगे नीचे आपको, रीजनिंग के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो मिल जाएंगे, Current Affairs की और क्लासेस, दो तीन क्लासेस हो चुकी हैं तो वो नीचे प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, तो नीचे जाके आप चेक कर सकते हो, नीचे प्लेलिस्ट में है, वहाँ से जाके आपको हेल्पफुल रहेगा। ये तो हो गई पुरानी बात है। अब आज स्टार्ट करते हैं स्पोर्ट्स के बारे में। तो स्पोर्ट्स से क्या क्या क्वेश्चन आता है? सबसे पहले तो यही क्वेश्चन आता है कि कौन सी ट्रॉफी किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। ये अभी पहले भी आया हुआ था और हर एग्जाम में मोस्टली पूछता ही है। तो देखिए क्रिकेट, क्रिकेट के बारे में तो सभी को पता रहता है, मैक्सिमम लोगों को। तो क्रिकेट से कौन कौन सी ट्रॉफी भी है? रणजी ट्रॉफी होती है इंडिया में, दिलीप ट्रॉफी होती है, देवधर ट्रॉफी होती है, विजय हजारे ट्रॉफी होती है। और पता नहीं एग्जामिनर का एसएस के साथ कौन सा प्रेम है कि हर एग्जाम में एसएस तो जरूर पूछता है, अगर क्रिकेट का पूछेगा तो। एसएस किसके बीच में होती है? ये होती है इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, तो इसको ध्यान रखना है। और सी के नायडू ट्रॉफी होती है एक क्रिकेट से रिलेटेड। और बाकी तो आप नॉर्मल जो भी है टी ट्वेंटी ये सब तो पूछता नहीं कभी, तो वो पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। पूछे जाते हैं मैक्सिमम फुटबॉल से, हॉकी से। तो फुटबॉल में डूरंड कप होता है, संतोष ट्रॉफी होती है, रोवर्स कप होता है। रोवर्स कप ध्यान रखना, अभी पिछली दो एग्जाम में आ चुका है। फेडरेशन कप होता है, कलिंगा कप होता है। <clears throat> इसके बाद आते हैं हॉकी। हॉकी में आगा खान कप, ध्यानचंद कप और नेहरू ट्रॉफी। एसएससी का आप पेपर दोगे देखोगे तो एसएससी का तो फेवरेट क्वेश्चन नेहरू ट्रॉफी, तो उसमें हॉकी का आपको ध्यान रखना है। रंगा स्वामी कप भी होता है आपका हॉकी में। अब आते हैं बैडमिंटन में, तो बैडमिंटन में है नारंग कप, थॉमस कप और ऊबर कप। ये हो गया बैडमिंटन। लॉन टेनिस में आपको ध्यान रखना है मोस्टली क्या डेविस कप, बाकी चार ग्रैंड स्लैम तो आपको पता ही है क्या, ऑस्ट्रेलियन ओपन, विम्बलडन और होता है फ्रेंच ओपन और एक होता है यूएसए ओपन। तो ये चार आपको ध्यान रखने हैं। इसके अलावा गोल्फ में, गोल्फ में ध्यान रखना प्रिंस ऑफ वेल्स कप होता है, राइडर कप और वाकर कप। तो ये तो हो गया स्पोर्ट्स में कौन कौन सी सीरीज होती है उनके नाम। अब देखते हैं कि स्पोर्ट्स में कौन किस स्पोर्ट में कितने खिलाड़ी होते हैं ये देखना है, और उसमें जहाँ पे स्पोर्ट खेला जाता है उस फील्ड को या फिर उस एरिया को क्या कहते हैं। जैसे क्रिकेट खेला जाता है कहाँ पे, पिच पे या फिर फील्ड आप कह सकते हो, ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, ये तो आपको पता ही है। फुटबॉल में भी क्या होते हैं, ग्यारह खिलाड़ी खिलाड़ी होते हैं, उसको भी फील्ड ही कहते हैं। हॉकी कोई जहाँ पे खेला जाता है प्ले ग्राउंड, उसको भी फील्ड ही बोलते हैं, उसमें भी ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। अब आते हैं बॉक्सिंग में, तो बॉक्सिंग को क्या कहते हैं, रिंग। बॉक्सिंग के प्ले ग्राउंड को रिंग। एथलेटिक्स कहाँ पे होती है, ट्रैक में होती है। बेसबॉल कहाँ पे होती है, डायमंड में। इसके में खिलाड़ी कितने होते हैं बेसबॉल में, नौ।
बेसबॉल का ध्यान रखना। टेनिस खेली जाती है कोर्ट में, बैडमिंटन भी आपका कोर्ट में खेली जाती है, वॉलीबॉल भी कोर्ट में खेली जाती है, इसमें होते हैं सिक्स नंबर ऑफ प्लेयर। और हैंडबॉल भी होती है कोर्ट में, इसमें होते हैं सेवन नंबर ऑफ प्लेयर। तो हैंडबॉल ध्यान रखना, बहुत बार पूछा जाता है। अब है जूडो, कराटे और ताइक्वांडो, वो खेले जाते हैं मैक में। और साइकिलिंग जो होती है वो होती है वेलोड्रोम में। रग्बी बहुत इंपॉर्टेंट गेम है, रग्बी से बहुत बार क्वेश्चन आता है। रग्बी में कितने खिलाड़ी होते हैं? फिफ्टीन। तो अगर कभी भी क्वेश्चन आए कि मैक्सिमम नंबर ऑफ प्लेयर किस गेम में होते हैं एक गेम में, तो उसको आपको आंसर लगा के आना है रग्बी। रग्बी में होते हैं फिफ्टीन प्लेयर। कबड्डी, कबड्डी को फील्ड या कोर्ट कहते हैं, इसमें भी सात प्लेयर होते हैं। खो खो में नौ प्लेयर होते हैं। आइस हॉकी को हॉकी रिंक में खेला जाता है। और रेसलिंग होती है एरिना में। एरिना मेन ध्यान रखना, ये भी पूछा गया था पहले। रग्बी वाला क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है, तो इसको भूलना मत। ये एक दो बार पढ़ते रहना, आराम से आपका रिवीजन हो जाएगा और लेटेस्ट आपको अपडेट हो जाएगी। टेनिस, टेनिस में मेनली जो पूछा जाता है Davis cup, last time Davis cup किसने जीता, और चार ग्रैंड स्लैम पूछे जाते हैं, जिसमें कौन कौन से आते हैं। सबसे फर्स्ट है ऑस्ट्रेलियन ओपन, जो अभी हुआ है लेटेस्ट 2022 में, आपका कहाँ पे हुआ था? ऑस्ट्रेलिया में। मेंस का किसने जीता है? मेंस सिंगल मेंस में नडाल है। नडाल कहाँ से बिलोंग करते हैं? स्पेन से। और वुमेन का जीता है एस्ले बार्टी। एस्ले बार्टी कहाँ से बिलोंग करती हैं? ऑस्ट्रेलिया से। सेकंड, अब क्या है कि 2021 के पूरे हैं, ठीक ना। तो फ्रेंच है, फ्रेंच ओपन, तो इसमें जीता था जोकोविक ने, सर्बिया के हैं। और वुमेन्स जीता था बारबरा ने, यह है चेक रिपब्लिक में। ऑस्ट्रेलियन ओपन में आपको ध्यान होगा उस समय कंट्रोवर्सी हो गई थी कि जोकोविक क्या है, इन्होंने क्या है अभी तक कोविड की वैक्सीन नहीं लगाई हुई है, और वहाँ पे उनका ये रूल था कि अगर कोविड की वैक्सीन कोई प्लेयर नहीं लगा के आता है तो उसको खेलने नहीं दिया जाएगा। तो ये बंदा जोकोविक ऑस्ट्रेलिया पहुँच भी गया था, फिर उनको वहाँ से रिटर्न कर दिया गया है। तो इस कारण से उन्होंने ऑस्ट्रे-, वो ऑस्ट्रेलिया ओपन में पार्टिसिपेट ही नहीं कर पाए थे। जोकोविक बहुत बेहतरीन खिलाड़ी है। अब आते हैं विम्बलडन में, तो विम्बलडन आपको ध्यान रखना है, ये होता है विम्बलडन इंग्लैंड में, इसमें भी जोकोविक ने जीता था और वुमेन में जीता था एस्ले बार्टी में। और यूएस ओपन हुआ था सबसे लास्ट 2021 में, सबसे लास्ट ग्रैंड स्लैम होता है यूएस ओपन, जिसमें जीते थे मेदवेदेव ने, जो बिलोंग करते हैं रसिया से। तो यूएस ओपन भी पूछा जा सकता है क्योंकि रसिया इस समय लाइमलाइट में है। और वुमेन में जीती थी ईमा रेडुकानो, ये बिलोंग करती हैं इंग्लैंड से। और डेविस कप अभी लास्ट टाइम किसने जीता है? रसिया से। तो डेविस का भी ध्यान रखना, रसिया न्यूज में तो बिल्कुल इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। अब आ जाते हैं फीफा, फीफा फुटबॉल। फुटबॉल में अभी जो न्यूज आपकी आ सकती है करंट में, तो सबसे ज़्यादा आ सकता है football world cup. Football world cup कहाँ पे होना है आपकी बार 2022 में? उस कंट्री है कतर। कतर, कतर में कितने टीमें भाग लेंगी? 32। और उसका मैस्कॉट अभी रिलीज हुआ था कुछ दिन पहले, हो गई न्यूज़, लाइव, ठीक ना। और कनाडा ने एक न्यूज़ और थी कि कनाडा ने जो है छत्तीस साल बाद क्वालिफाई किया है वर्ल्ड कप के लिए, ठीक है। और 2026 वर्ल्ड कप अभी हो रहा है 2022 कतर में, 2026 कहाँ पे होना है? यूएस, कनाडा और मैक्सिको में। अब आ जाते हैं इंडियन नेशनल फुटबॉल टीम, अभी तक वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई नहीं की है कभी भी।
कैप्टन कौन है? कैप्टन कौन है? कैप्टन है सुनील छेत्री और कोच है इगियर स्टमैक, ये ध्यान रखना। Super league, Indian super league होती है फुटबॉल, जैसे आईपीएल होता है तो उसी तरह फुटबॉल के लिए इंडियन सुपर लीग भी होती है। इसके विनर है हैदराबाद एफसी, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और रनर अप थे केरला ब्लास्टर, तो केरला ब्लास्टर से नहीं आएगा, हैदराबाद एफसी ध्यान रखना। अब हुआ हॉकी हो गया, अब हो गया फुटबॉल हो गया, हॉकी। हॉकी में क्या है, इंडियन मेंस हॉकी टीम के कैप्टन कौन है? मनप्रीत सिंह। ब्रॉन्ज जीता था इन्होंने ओलंपिक में, आपको ध्यान होगा। इनको अभी क्या है, एक पद्म अवार्ड भी मिला है, तो कौन सा पद्म अवार्ड मिला है? पद्मश्री, पद्म भूषण या पद्म विभूषण, ये ध्यान, ये आपको बताना है। कोच कौन है? ग्राहम रीड है, ये ब्रॉन्ज जीता था इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में, ठीक है। वुमेन्स टीम में आप देखोगे तो रानी रामपाल हैं आपकी, कौन? कैप्टन। और कौन कोच कौन है? स्कॉपमैन, ठीक। अब आ जाते हैं क्रिकेट, आपका फेवरेट, ये तो आपको पता ही होगा, लेकिन अभी भी लड़के देखना क्वेश्चन आएगा तो उसमें गलती कर सकते हैं, क्योंकि कोच चेंज हो गए हैं, कैप्टन चेंज हो गया है और बहुत सारी चीज़ें चेंज हो गई हैं। लेकिन लड़के क्या होते हैं जो अभी एग्जाम की प्रिपरेशन करने में चले गए, बीच में चेंजेस हुए उसमें नहीं ध्यान दिया, तो यहाँ पे गलती हो जाती है, ऐसे लगता है आदमी को पता ही है। तो इंडियन क्रिकेट टीम में देखना है कैप्टन अब कौन चेंज हो गया, कैप्टन हो गया है रोहित शर्मा। कोच कौन हो गया है? कोच हो गया है राहुल द्रविड़। बॉलिंग कोच कौन है? बॉलिंग कोच है के भारत अरुण और रामकृष्ण श्रीधर हैं आपके फील्डिंग कोच। तो ये तो आपको ध्यान रखना है टीम से। और एक क्वेश्चन और ध्यान रखना है, अभी इंडियन टीम ने एक हज़ारवां मैच खेला था और पहली टीम ऐसी हो गई थी जिसने एक हज़ारवां मैच खेला हुआ है। तो ये किसके खिलाफ मैच हुआ था? ये हुआ था वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ। तो ये क्वेश्चन बहुत पूछे जाने की प्रॉबिलिटी है। और किस स्टेडियम में हुआ था? ये हुआ था नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद। और कप्तान कौन थे? रोहित शर्मा। तो इतना चीज़ आपको ध्यान रखना एक हज़ारवें मैच के लिए कहाँ पे? अहमदाबाद में। कौन सी टीम? वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ हुआ था। अब आ जाते हैं T twenty world cup twenty twenty one में हुआ था। इंडिया तो जीत नहीं पाई थी, पर ये ध्यान रखना है अपने को कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में होस्ट कंट्री कौन थी? यूएई थी। चैंपियन कौन बनी? ऑस्ट्रेलिया बनी। और रनर अप कौन थी? न्यूजीलैंड। तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अब ट्वेंटी ट्वेंटी टू में कहाँ होना है next world cup T twenty का? वो होगा ऑस्ट्रेलिया में। अब आ जाते हैं आईपीएल में जो अभी चल रहा है। सबसे फर्स्ट तो सबसे बड़ी न्यूज़ है कि टाइटल स्पॉन्सर आपका चेंज हो चुका है। टाइटल स्पॉन्सर अब कौन हो गया है? टाटा ग्रुप। तो ये एक चांसेस है क्वेश्चन पूछे जाने के। अभी क्या है कि दो टीमें और बढ़ गई हैं, अब कितनी टीमें हो गई हैं? दस टीम हो गई हैं। और मोस्ट सक्सेसफुल टीम अभी तक कौन है? अभी तक कौन है? मुंबई इंडियंस, जिसने पांच टाइटल आपके जीते हुए हैं। ये हो गया। अब आते हैं टीम कौन कौन सी है उसमें ध्यान रखना है। चेन्नई सुपर किंग्स, कैप्टन क्या महेंद्र सिंह धोनी ने कैप्टनसी छोड़ दी है। अब कौन बने हैं? रविंद्र जडेजा। दिल्ली कैपिटल्स के कैप्टन है कौन? ऋषभ पंत। नई टीम कौन सी बनी है? गुजरात टाइटंस बनी है एक, जिसके कैप्टन रहेंगे हार्दिक पांड्या और कोच कौन है? आशीष नेहरा। कोलकाता नाइट राइडर्स पुरानी टीम श्रेयस श्रेयस अय्यर। और दूसरी टीम में बनी है लखनऊ सुपर जायंट्स। तो लखनऊ सुपर जायंट्स आपका यूपी का पेपर है तो पूछा जा सकता है कैप्टन कौन है? केएल राहुल। कोच है एंडी फ्लावर। और ऑनर कौन है, कौन से ग्रुप से बिलोंग करती है? ये तो है गोयनका ग्रुप से, जिसके सीईओ हैं संजीव गोयनका। इनका होम ग्राउंड कौन है? इकना स्टेडियम या फिर अटल, अभी अब जो क्या, क्या कहते हैं, श्री अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम जो स्थित है लखनऊ में। आपको ये बताना है कानपुर में जो स्टेडियम है उसका नाम क्या है।
मुंबई इंडियंस तो सबको पता है, रोहित शर्मा। पंजाब किंग्स के कौन है? मयंक अग्रवाल। और कैप्टन वो कोच कौन है? Anil Kumble. Rajasthan Royals Sanju Samson, RCB Faf du Plessis captain है और सनराइजर्स हैदराबाद के केने विलियमसन। दो टीमों को ध्यान रखना, कौन सी? गुजरात टाइटंस और दूसरा है लखनऊ सुपर जायंट्स। अब आ जाते हैं अंडर 19 वर्ल्ड कप में। अंडर 19 वर्ल्ड कप इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो भी उन्होंने 2019 में वर्ल्ड कप जो हुआ था, तो 2022 में ICC C under 19 cricket world cup हुआ था, उसमें इंडिया जीती थी। उसमें कैप्टन कौन थे? यश धोल थे। और कोच कौन है? हरि कृष्ण कांतिकर। तो ये इनको ध्यान रखना है, कैप्टन ध्यान रखना, कैप्टन पूछे जाने की बहुत प्रोबेबिलिटी है। और ये इंडिया ने पांचवी बार जीता था, रनर अप हराया किसको था? हराया था इंग्लैंड को। और कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था वेस्ट इंडीज़ में। अब women's cricket team, women's cricket team भी बहुत न्यूज़ में रहती है, तो उसमें कैप्टन कौन है? जो टेस्ट और वनडे के की जो कैप्टन है वो है मिथाली राज। टी ट्वेंटी की कैप्टन है हरमनप्रीत कौर और कोच कौन है? रमेश पवार। अभी नेक्स्ट सीजन से शायद आईपीएल वुमेंस भी चालू होने वाला है, औरतों के लिए भी, लड़कियों के लिए भी जो आईपीएल है वो भी स्टार्ट होने वाला है। अभी की न्यूज़ थी। अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप ये कुछ क्वेश्चन तो नहीं पूछा जाएगा, अभी एक दो दिन पहले की न्यूज़ है कि ऑस्ट्रेलिया विन हुआ है सातवीं बार। होस्ट पूछा जा सकता है, होस्ट कौन सी कंट्री है? होस्ट है न्यूजीलैंड आपकी। और सबसे ज़्यादा विकेट झूलन गोस्वामी लिए है। ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा अभी, अगले एग्जाम में पूछा जा सकता है। बैडमिंटन से कुछ खास समझ में नहीं आया कि जो आपसे पूछा जा सके अभी। समर ओलंपिक हुआ था, समर ओलंपिक पढ़ के जाना, ओलंपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। बीजिंग अभी ओलंपिक हुआ है, विंटर ओलंपिक 2022 वो भी इंपॉर्टेंट है, पर उससे बहुत क्वेश्चन नहीं आएंगे आपको। समर ओलंपिक जरूर ध्यान रख के आना क्योंकि बहुत सारे मेडल जीते थे। तो थीम क्या थी? थीम थी united by emotions. Host country कौन थी? जापान। और नेक्स्ट ओलंपिक होगा आपका पेरिस फ्रांस में। तो ये तो पहला क्वेश्चन हो गया। अब है सबसे ज़्यादा रैंकिंग में सबसे ज़्यादा गोल्ड, गोल्ड के बेसिस में इसमें रैंकिंग होती है। तो सबसे सबसे फर्स्ट थी यूएसए, फिर चाइना, फिर जापान। इंडिया की रैंकिंग ध्यान रखना, अपन लोग किस पोजीशन में थे? अपन थे 48 पोजीशन में। एक गोल्ड जीता था नीरज चोपड़ा ने, दो अपन लोगों ने सिल्वर जीते थे, चार ब्रॉन्ज। टोटल कुल मिला के सात, सात दिन होते हैं 121 अरब की जनसंख्या में सात लोगों ने मेडल जीता इतना। अब कौन कौन ने मेडल जीता था? फर्स्ट है नीरज चोपड़ा भाला फेंक में, मीराबाई चानू, मीराबाई चानू वेट लिफ्टर, इन्हें अभी BBC player of the year, women player of the year 2021 का अवार्ड मिला हुआ है। रवि कुमार दाहिया, इनको भी सिल्वर मिला। पीवी सिंधु बैडमिंटन, इन्होंने कंटिन्यूअस दो ओलंपिक में मेडल जीता है, उस बार सिल्वर जीती थी, इस बार ब्रॉन्ज। लोविनिया नहीं, लोवलीना बोरगोहेन, ये क्या है? बॉक्सर है। मेंस हॉकी टीम जीती अपनी ब्रॉन्ज। और बजरंग पुनिया। तो ये सात नाम तो आपको बिल्कुल रटे हुए होने चाहिए।
अब आते हैं पैरालंपिक में, तो पैरालंपिक भी बहुत ज़रूरी है, उसमें बहुत अच्छा प्रदर्शन किया अपनी टीम ने। लेकिन पैरालंपिक में सबसे अगर टेबल में देखोगे तो सबसे ऊपर कौन थी? चाइना, फिर ब्रिटेन, फिर यूएसए, और इंडिया की पोजीशन थी 24। इसमें कितनी थी आपकी पोजीशन? 48, तो मतलब 48 की आधी आपकी पोजीशन इसमें थी। इसमें हम लोग ने 5 गोल्ड जीते, 8 सिल्वर, 6 ब्रॉन्ज, और टोटल कुल मिला के 19 अपन लोगों ने क्या जीते, मेडल जीते। फ्लैग बियरर ध्यान रखना, फ्लैग बियरर टेक चंद थे। ओपनिंग में, ओपनिंग सेरेमनी में अपने इंडिया का फ्लैग टेक चंद लेके गए थे, और क्लोजिंग सेरेमनी में अवनी लखेरा ने। फर्स्ट मेडल भवीना पटेल ने जीता था टेबल टेनिस में। अब कौन कौन ने गोल्ड जीता था? गोल्ड जीता था अवनी लखेरा ने शूटिंग में, सुमित अंतिल ने एथलेटिक्स में या फिर जेवलिन थ्रो में, आप कह दो मनीष नरवाल भी शूटिंग में थे, प्रमोद भगत बैडमिंटन में और कृष्णा नागर भी बैडमिंटन में। तो इन इतने लोगों ने क्या जीता था मेडल। 2-3 बार नाम पढ़ोगे ना तो आराम से ध्यान हो जाएगा यार, इतने दिनों से पढ़ रहे हो तब भी यार इसमें कोई ट्रिक नहीं रहती। भाविना पटेल सिल्वर में, निषाद कुमार ने हाई जंप में, योगेश कटा यो योगेश कनूनिया कथूनिया ने डिस्कस थ्रो में, देवेंद्र झझारिया तो नाम आपको पता ही होगा, इसके पहले वाला भी जब पैरालंपिक हुआ था तब भी इन्होंने जीता हुआ था जेवलिन थ्रो में। मरियप्पन थंगवेलु ये भी हाई जंप में, ये भी पहले मेडल जीता हुआ था इसके पहले वाले ओलंप पैरालंपिक में। प्रवीण कुमार ने हाई जंप में जीता था, सिंहराज अधाना ने शूटिंग में और सुहास यथिराज ने बैडमिंटन में। ये ध्यान इसलिए रखना क्योंकि ये आईएएस हैं और आपके यूपी में नोएडा में शायद तक उस समय पोस्टेड थे सुहास यथिराज, तो इनका नाम ध्यान रखना। इन्होंने जीता हुआ है सिल्वर बैडमिंटन में पैरालंपिक, सिल्वर बैडमिंटन में पैरालंपिक। तो ये तीन चीज़ें आपको क्या है ध्यान रखनी है। अब आते हैं ब्रांच में, तो ब्रांच में कितने लोगों ने जीता है? ये जीता है 1 2 3 4 5 6, 6 लोगों ने आपका ब्रॉन्ज जीता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब आते हैं बात विंटर ओलंपिक की, तो विंटर ओलंपिक अभी कहाँ पे हुए हैं? होस्ट कंट्री बीजिंग में हुआ है, चाइना में। उसका मोटो था together for the shared future. और नेक्स्ट कहाँ पे होगा? थीम मोटो जरूर ध्यान रखना। अब नेक्स्ट विंटर ओलंपिक होने वाला है कहाँ पे? इटली में 2026 में। नेक्स्ट समर ओलंपिक कहाँ पे होगा ये आप बताएंगे नीचे कमेंट करके। अब आती बात कॉमनवेल्थ गेम्स होते हैं 2022 में बर्मिंघम में होगा, और इसका क्या है मोटो क्या है? गेम्स फॉर एवरीवन। तो ये पूछा जा सकता है कि वेन्यू कहाँ है कॉमनवेल्थ गेम का, नेक्स्ट कॉमनवेल्थ गेम 2020 में कहाँ होने वाला है। अब आते हैं खेलो इंडिया गेम, तो खेलो इंडिया गेम अभी तक क्या है कोविड नाइन्टीन के कारण हर बार पोस्टपोन कर दिया जा रहा था। अभी क्या है नेक्स्ट, नेक्स्ट वेन्यू कहाँ पे? नेक्स्ट वेन्यू है मध्य प्रदेश में खेलो इंडिया यूथ गेम का। और खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम होगा आपका बेंगलोर, बेंगलोर कर्नाटका में जैन यूनिवर्सिटी में। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी। I hope कि इतने में आपका, इससे बाहर आपका जो भी है स्पोर्ट्स से रिलेटेड, इससे बाहर तो और नहीं पूछा जाना चाहिए। बाकी बहुत बड़ा स्पोर्ट है, कुछ भी पूछा जा सकता है, बट इसमें आपका मैक्सिमम चीज़ें कवर हो गई तो आपको एक आइडिया तो लग ही जाएगा। तो ये था पूरा स्पोर्ट्स से वीडियो, और बाकी इसके पहले वाले वीडियो आप देख सकते हो, नीचे प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी Current Affair की। और अगर आप लोग को अच्छा लगा हो कंटेंट तो must hit the like button and subscribe to our YouTube channel. इस तरह कंटेंट हम लोग लाते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में।